Hello friends, welcome to my channel my baby care और मैं हूं आपके साथ अर्चना। आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है CERELAC. देखिए, अगर आपका बच्चा छः महीने से बड़ा हो गया है तो एक ज़रूरी चीज़ जो आपके मन में आती है कि क्या हमें बच्चों को CERELAC देना चाहिए कि नहीं, CERELAC के फ़ायदे होते हैं या नुकसान होते हैं, ये सभी पेरेंट्स के मन में कभी ना कभी ये सवाल जो है ज़रूर आता है। और इस तरह के कई सवाल जो है मेरे चैनल पर भी आते हैं कि क्या बच्चों को CERELAC देना ठीक है कि नहीं। तो आज का ये जो हमारा वीडियो है ये इसी टॉपिक पर है कि बच्चों को CERELAC देना ठीक है कि नहीं है। और साथ ही साथ कुछ मदर्स के ये भी क्वेश्चन आए हैं कि CERELAC को हम घर में कैसे बना सकते हैं, तो ये भी हम इस वीडियो में बताने वाले हैं कि अगर घर पर CERELAC बनाएं तो किस तरीके से बनाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको कोशिश करूंगी ऐसे सारे सवालों के जवाब दूं जो कि CERELAC से जुड़े हुए हैं और आपके मन में कभी ना कभी ज़रूर आते हैं। साथ ही एक चीज़ और बोलना चाहूँगी कि फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल को देख रहे हैं, हमारे videos को देख रहे हैं और आपको अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हमारे चैनल पर ऑलरेडी डेढ़ सौ videos जो हैं हम बना चुके हैं मदर केयर पर, baby care पर, और बहुत ही हेल्पफुल रहेंगी। आप उनको जाकर ज़रूर देखें, बहुत सारी videos हम ऑलरेडी बना चुके हैं, तो चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए अब बिना देरी के आज की वीडियो पर बात करते हैं कि CERELAC के क्या फ़ायदे हैं या क्या नुकसान हैं। तो देखिए, छः महीने तक तो हम बच्चे को जो है माँ का दूध ही देते हैं, जो कि बच्चों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। अब बच्चा जो है छः महीने का हो चुका है और हम बच्चे को जो है ऊपर का खाना यानी कि थोड़ा सेमी सॉलिड्स वगैरह देना जब शुरू करते हैं तो हम मदर्स जो हैं कई बार ऐसा करती हैं कि हम CERELAC देना जो है बच्चे को शुरू करते हैं। तो देखिए, हर बच्चा जो है अलग होता है, किसी बच्चे को जो है CERELAC बहुत अच्छा सूट भी होता है और बच्चा अच्छे से खाता भी है, पर वहीं कुछ बच्चों को CERELAC सूट नहीं होता है, उसको कई तरह की दिक्कतें होने लग जाती हैं। उन दिक्कतों के बारे में हम बाद में बात करेंगे, पर एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बोलना चाहूँगी कि अगर आपका बच्चा छः महीने का हुआ है तो शुरुआत से ही CERELAC ना देकर पहले आप उसके जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको डेवलप होने दें, क्योंकि अब एकदम से आप सॉलिड्स पे आ गए हैं, तो इसीलिए शुरुआत में उसको दाल का पानी, चावल का पानी, फ्रूट प्यूरीज, ऐसी चीज़ों से शुरुआत करें। और जब बच्चा जो है इस चीज़ों को पचाने लग जाए, उसको ठीक चीज़ें अच्छे से डाइजेस्ट होने लग जाएँ, उसके बाद आपको जो है CERELAC पे आना चाहिए। तो किस तरह की दिक्कतें आती हैं CERELAC को खिलाने के बाद, हम इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहली प्रॉब्लम जिन बच्चों को हम CERELAC देते हैं उनमें देखने को मिलती है वो होती है कॉन्स्टिपेशन या कब्ज़। देखिए, CERELAC में काफ़ी अच्छी मात्रा में जो है फाइबर होता है, जो कि अच्छी चीज़ है, पर अगर फाइबर ज़्यादा हो जाता है तो उससे भी कॉन्स्टिपेशन या कब्ज़ हो जाती है। तो इसीलिए कुछ बच्चों में देखा गया कि जिनको CERELAC दिया जाता है उनको कब्ज़ हो जाता है। इसका कारण क्या है कि देखिए, छोटे बच्चे अब उनका डाइजेस्टिव सिस्टम कभी-कभी इतना डेवलप नहीं होता है, यानी पाचन तंत्र इतना अच्छा नहीं हुआ होता है, और बच्चे को अगर ज़्यादा फाइबर दिया जाए या ज़्यादा CERELAC हम दे रहे हैं तो उसमें फाइबर है, उसकी वजह से वो बच्चा जो है उसको पचा नहीं पा रहा है, क्योंकि उनका डाइजेस्टिव सिस्टम इतना अच्छा नहीं हुआ है, और इस वजह से बच्चे को जो है कॉन्स्टिपेशन या कब्ज़ हो जाती है।
अगली चीज़ जो कुछ बच्चों में देखने को मिलती है जिनको आप CERELAC खाने को दे रहे हैं, देखिए कुछ कुछ बच्चों में क्या होता है कि रैशेज़ हो जाते हैं बॉडी पर, यानी कि लाल लाल किस तरह के दाने वगैरह देखने को मिल जाते हैं, चेहरे पर दाने हो जाते हैं, तो एक तरह की एलर्जी होती है क्योंकि जो CERELAC है उसमें कई तरह के इंग्रेडिएंट्स जो है मिलाए जाते हैं। तो ऐसा होता है कि कुछ बच्चों को वो चीज़ सूट नहीं कर रही है और उसको उस चीज़ से एलर्जी हो जाती है और जिस वजह से बच्चे को जो शरीर पर दाने या रैशेज़ वगैरह हो जाते हैं। अगली चीज़ कि देखिए जो भी बाज़ार में मिलने वाले CERELAC होते हैं उनमें आपने देखा होगा कि उनमें प्रिजर्वेटिव्स होते हैं ताकि वो जो प्रोडक्ट है वो लंबे टाइम तक के लिए ठीक रहे। तो प्रिजर्वेटिव क्या होता है, एक तरह के केमिकल्स ही होते हैं और आप वो अपने बच्चे को खाने के लिए देंगे तो वो भी ठीक नहीं है, क्योंकि छोटे से बच्चे हैं उनको केमिकल वाली चीज़ें जो हैं खाने के लिए अगर आप दे रहे हैं तो वो भी कभी-कभी बच्चे को सूट नहीं होती है। और बच्चों को मेरे ख्याल से जितना ज़्यादा नेचुरल चीज़ें दी जाएँ उतना अच्छा है। तो इसीलिए भी कभी-कभी बच्चों को जो बाज़ार वाले CERELAC दिए जाते हैं जिसमें प्रिजर्वेटिव होता है तो उससे भी कई बच्चों को प्रॉब्लम हो सकती है। एक और चीज़ जो आप बच्चों में देखेंगे जिन बच्चों को आप CERELAC दे रहे हैं कि उनको जो है पेट में दर्द की प्रॉब्लम भी कई बार हो जाती है, क्योंकि बच्चे जो है इस चीज़ को अच्छे से पचा नहीं पाते हैं और कभी-कभी जब हम CERELAC बनाते हैं तो हम क्वांटिटी जो है अच्छे से नहीं बना पाते, यानी कि हमने कभी पानी कम मिला दिया, कभी बहुत ज़्यादा गाढ़ा बना दिया या बहुत ज़्यादा पतला बना दिया है। तो क्वान्टिटी भी सही ना रखने से और कुछ-कुछ इंग्रेडिएंट्स की वजह से कभी-कभी बच्चे को जो है CERELAC से पेट में दर्द भी हो जाता है। नेक्स्ट है पॉटी में स्मेल आना। देखिए जिन बच्चों को CERELAC खाने को दिया जाता है और उनको अगर अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हो रहा है CERELAC, तो कभी-कभी आप ये देखेंगे कि उनकी पॉटी में एक तरह की स्मेल आ रही होती है। तो ये भी एक साइन है कि बच्चे को शायद वो CERELAC जो है अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हो पा रहा है, वो उसको अच्छे से पचा नहीं पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये जो मैंने बातें की हैं इसमें मैंने आपको बताया कि CERELAC देने से बच्चों को कभी-कभी क्या-क्या प्रॉब्लम हो जाती है, पर इसका मतलब यही नहीं है कि आपको बच्चे को CERELAC बिल्कुल खाने के लिए नहीं देना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप बच्चे को खाने के लिए CERELAC दें, पर आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है कि आपको देखिए एक तो अच्छे से बना हुआ CERELAC देना है, उसकी क्वांटिटी आपको अच्छे से मिक्स करनी है जैसा कि बॉक्स पर बताया गया है, या फिर जो रेशो आप रखते हैं उसी रेशो को बनाएं, बहुत ज़्यादा चेंज ना करते रहें रेशो को। साथ ही साथ बच्चों को बहुत ज़्यादा CERELAC नहीं देना है, ऐसा नहीं करना है कि आप दिन में दो तीन बार बच्चे को CERELAC दे रहे हैं, आपको लग रहा है कि बच्चा अच्छे से खा लेता है या फिर उसको बनाना ईजी है, सिर्फ इस वजह से आप बच्चे को बहुत बार CERELAC ना दें, क्योंकि वो भी बच्चे के डाइजेशन में मतलब बहुत ज़्यादा हेल्पफुल नहीं रहेगा और बच्चे के लिए अच्छा नहीं है। और साथ ही साथ एक और चीज़ जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि CERELAC जो है घर में बना हुआ होगा तो बहुत ही अच्छा है, बच्चे के लिए उससे बेस्ट कुछ नहीं है। मार्केट वाले जो आप प्रोडक्ट्स हैं, मार्केट वाला जो CERELAC है वो जो है आप कम से कम ही यूज़ करें तो अच्छा रहेगा। अब बात करते हैं कि घर में CERELAC बनाना कैसे है। देखिए घर में CERELAC बनाना बहुत ही आसान है।
आप CERELAC बनाने के लिए मूंग दाल और चना दाल, उड़द दाल या चावल, ये सब चीज़ें जो है यूज़ कर सकते हैं अपनी अपनी पसंद के हिसाब से, अपने बच्चे की पसंद के हिसाब से। अगर आपके बच्चे को कोई चीज़ सूट नहीं होती है तो आप उसको हटा सकते हैं, या फिर कोई चीज़ बच्चे को अच्छी लगती है तो आप उसको ऐड कर सकते हैं। तो ये टोटली आपकी चॉइस है कि आप किस तरह का CERELAC जो है बच्चे के लिए बनाना चाहते हैं। तो पहला फ़ायदा ये हो गया कि आप अपने बच्चे की पसंद से CERELAC बना सकते हैं अगर आप घर में बना रहे हैं तो। दूसरी चीज़ की जो अब आप घर में CERELAC बनाएंगे उसमें किसी तरह के प्रिजर्वेटिव्स नहीं ऐड करने पड़ेंगे। आपको जितना थोड़ी सी क्वांटिटी आप बनाइए और उसको जो है आप पाँच सात दिन के लिए बना के रख सकते हैं, डब्बे में रख सकते हैं आप, जो एयर टाइट कंटेनर होते हैं तो उसमें पाँच सात दिन के लिए वो ख़राब नहीं होगा। आप जब भी बनाना हो आप उसको लेके फ्रेश फ्रेश बना के बच्चे को खिला सकते हैं। और तीसरी जो सबसे ज़रूरी चीज़ है कि देखिए बाहर से आपको ख़रीदना नहीं पड़ेगा। जो बाहर CERELAC मिलते हैं मार्केट में वो काफ़ी कॉस्टली होते हैं और बहुत ज़्यादा उनको ख़रीदना जो है कुछ कुछ लोगों के लिए पॉसिबल नहीं है, तो ये भी एक फ़ायदा है। तो ये तीनों चीज़ जो है काफ़ी अच्छी हैं अगर आप घर में CERELAC बनाएंगे और आपके बच्चे के लिए तो अच्छी हैं ही। तो इन चीज़ों को आप ध्यान में रख सकते हैं। साथ ही साथ आ, मैंने जो है एक ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है कि घर पर CERELAC जो है कैसे बना सकते हो, जिसका लिंक मैं यहाँ दे दिया है, आप यहाँ पर जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दे दिया है, आप वहाँ जाकर भी वीडियो देख सकते हो। और आपके कन्वीनियंस के लिए मैंने जो कमेंट बॉक्स है उसमें पहला जो कमेंट है उसमें भी लिंक दिया हुआ है वीडियो का, तो आप वहाँ इन तीनों जगह में से कहीं भी जाकर आप देख सकते हैं कि घर पर CERELAC कैसे बना सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है और बहुत ही जल्दी बन जाता है। आप वो वीडियो जो है ज़रूर देखिएगा, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो फ्रेंड्स यही थी हमारी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि बच्चों को CERELAC देना चाहिए या नहीं, अगर बच्चों को CERELAC देने से क्या-क्या दिक्कतें हो सकती हैं और अगर CERELAC आप घर में बनाना चाहते हैं तो क्या सही तरीका है बनाने का। तो इन सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हमने बात की है। तो I hope आपके सभी क्वेश्चन के आंसर जो हैं आपको इस वीडियो के थ्रू मिल गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और आप कमेंट बॉक्स में भी लिखकर बता सकते हैं कि आपको वीडियो कैसी लगी। Thank you.